सब्सक्राइब कीजिए the school of sports channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं 20 साल से टेनिस खेल रहा हूं और मेरे दोस्तों की एक ही कंप्लेन रहती है कि टेनिस का स्कोरिंग थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया जिसमें टेनिस स्कोरिंग को बहुत ईजीली एक्सप्लेन किया है। अगर आपको टेनिस के बेसिक्स नहीं पता है तो टेनिस बेसिक्स वाला मेरा हिंदी में वीडियो देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ आएगा। और अगर आपको बेसिक्स पता है तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ये एक टेनिस कोर्ट है, बीच में नेट है, दो हिस्से है और यहाँ पे जो डबल्स लाइन है वो टेनिस डबल्स के लिए यूज़ की जाती है। और यहाँ पे आप देखेंगे सिंगल्स लाइन है, तो जो ये एरिया है ये सिर्फ सिंगल्स के लिए यूज़ होता है, बाकी एरिया यूज़ नहीं होगा। हम इस वीडियो में सिंगल स्कोरिंग बात करेंगे और सेम स्कोरिंग डबल्स में भी यूज़ होती है। टेनिस में जब स्टार्ट होता है तो ज़ीरो ज़ीरो होता है, लेकिन टेनिस में ज़ीरो को लव कहते हैं। गेम स्टार्ट होते ही स्कोर होगा ज़ीरो ज़ीरो, जिसको कहते हैं लव ऑल। सो टेनिस में ज़ीरो लव कहते हैं। पहला पॉइंट जीतते स्कोर पंद्रह, दूसरा पॉइंट जीतते स्कोर तीस, तीसरा पॉइंट जीतते आपका स्कोर चालीस और चौथा पॉइंट जीतते ही आप गेम जीत चुके हैं। तो चार पॉइंट जीतने आपको एक गेम जीतने के लिए, छः गेम जीतने एक सेट जीतने के लिए और आपको दो सेट जीतने एक मैच जीतने के लिए। तो ये टेनिस का फंडा। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं एक रियल गेम। अगर आप मैच खेल रहे हैं तो आपको ध्यान होगा सेंटर मार्क के राइट हैंड साइड से खड़े होकर आपको सर्व करनी है और आपकी जो सर्व है इस एरिया में कहीं भी खड़े होकर कर सकते हैं, लेकिन इस बॉक्स के अंदर गिरनी चाहिए। और अगर आप पॉइंट जीत जाते तो अगले पॉइंट में आप सेंटर मार्क के लेफ्ट में आएंगे और इस एरिया में आपको सर्व करनी होगी। अब शुरुआत करते हैं आपका पहला पॉइंट। आपने सर्व करी फॉल्ट, तो अब आपके सेकंड सर्व की बारी आई है। आपने सेकंड सर्व करी, अच्छी सर्व, सामने वाले ने बहुत अच्छा शॉट मारा, वो स्कोर जीत चुके हैं, तो उनका स्कोर हो गया है पंद्रह। टेनिस में जो सर्व करता है उसका स्कोर पहले बोलेंगे, तो क्योंकि आप सर्व कर रहे हैं आपका शून्य है, उसका पंद्रह है, तो ज़ीरो पंद्रह। अब अगले पॉइंट में आप यहाँ से सर्व करेंगे, इस हरे एरिया में गिरनी चाहिए, बहुत अच्छी सर्व, एस सर्व है ये। इसी के साथ स्कोर होता है पंद्रह पंद्रह। अब आप दूसरी साइड से सर्व करेंगे, अच्छी सर्व, आउट शॉट, आप पॉइंट जीत गए, आपका स्कोर हो गया तीस, तीस पंद्रह। अगली सर्व, अच्छी सर्व, नेट में आप पॉइंट जीत गए, आपका स्कोर हो गया चालीस पंद्रह। अगली सर्व आप कर रहे हैं, देखते क्या होता है, फॉल्ट हो गई है, तो अब आप सेकंड सर्व करेंगे। सेकंड सर्व ओपोनेंट ने बाहर मारा, चालीस पंद्रह के बाद आप पॉइंट जीते तो आप ये गेम जीत चुके हैं। टेनिस में गेम के अंदर पॉइंट्स बनाते हैं और सेट स्कोर में हम गेम स्कोर डालते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे आप गेम जीत चुके हैं, गेम स्कोर हो गया ज़ीरो ज़ीरो और वो गेम स्कोर आपके सेट स्कोर में काउंट होगा, तो सेट स्कोर हो गया वन ज़ीरो, क्योंकि आप पहला गेम जीत गए तो सेट स्कोर हो गया वन ज़ीरो। जब भी ये सम वन प्लस ज़ीरो वन तीन पाँच सात होता है तो आप साइड चेंज करते हैं, क्योंकि हो सकता है सामने सूरज हो और सूरज की किरणें आपकी आंखों में आ रही हो और आप ढंग से खेल नहीं पा रहे हैं, हाई बॉल्स को देख नहीं पा रहे, तो साइड चेंज करेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि हवा आपके पीछे की दिशा से आ रही हो तो आपके ओपोनेंट को तेज शॉट मारना मुश्किल है, तो सिचुएशन के हिसाब से साइड चेंज की जाती है जब सम ऑफ गेम्स एक तीन पाँच सात रहता है। अब देखते हैं आपके ओपोनेंट की सर्विस है, कैसी सर्व करते हैं वो। गेम शुरू होता है, ओपोनेंट के पास बॉल है, वो पहली सर्व करते एस, क्योंकि वो पॉइंट जीते तो अब हम उनका स्कोर पहले बोलेंगे। जो भी सर्व करता है उसका स्कोर पहले बोलते हैं। तो स्कोर हो गया है पंद्रह ज़ीरो। बहुत अच्छी सर्व, अगर सर्व लाइन पे गिरती है तो वो राइट होती है, तो यहाँ पे आपके ओपोनेंट ने सही सर्व मारी तो उनको मिला पॉइंट, उनका स्कोर हो गया तीस, आपका स्कोर है शून्य। अगली सर्व राइट हैंड साइड से, बहुत अच्छी सर्व, पॉइंट जीत गए वो, उनका स्कोर हो गया चालीस, आपका स्कोर है शून्य। उन्होंने सर्व की, बहुत अच्छा शॉट मारा आपने, आपको पॉइंट मिला तो स्कोर हो गया चालीस पंद्रह। अगला पॉइंट राइट हैंड साइड से सर्व करी, आपने बहुत अच्छा पासिंग शॉट मारा है, आपको मिला एक और पॉइंट तो स्कोर हो गया चालीस तीस। अब अगला पॉइंट, और आपने बहुत अच्छा शॉट मारा, स्कोर हो गया है चालीस चालीस। चालीस चालीस को बहुत स्पेशल नाम दिया जाता है, कहते हैं इसे ड्यूस। ड्यूस का मतलब जब स्कोर आप दोनों का चालीस चालीस हो गया, ड्यूस के बाद किसी भी एक खिलाड़ी को दो लगातार पॉइंट जीतने होंगे गेम जीतने के लिए। अगर आप एक पॉइंट जीतते हो और आपका ओपोनेंट फिर पॉइंट जीतता है तो फिर से ड्यूस हो जाएगा। देखते हैं यहाँ क्या होता है। ओपोनेंट ने अच्छी सर्व करी, उनको मिला है पॉइंट, तो उनका हो गया है एडवांटेज। एडवांटेज सर्वर बोलेंगे क्योंकि जो सर्विस कर रहे हैं उसको एडवांटेज मिला है, या फिर अपन बोलेंगे एड इन इन बिकॉज जो सर्विस कर रहा है उसके पास एडवांटेज है। अगर वो ये पॉइंट जीते तो उसका गेम है, अगर आप जीते तो फिर से ड्यूस हो जाएगा। देखते हैं क्या होता है, जिसके पास सर्विस है उसके पास एडवांटेज है, और यहाँ पे उन्होंने सर्व किया, आपने बहुत अच्छा शॉट मारा है, तो क्योंकि आप पॉइंट जीत चुके हैं तो फिर से ड्यूस हो गया है। अब देखते हैं ड्यूस के बाद फिर से दो पॉइंट लगातार किसी को जीतने होंगे। यहाँ पे आपके विरोधी ने सर्विस करी और आपने बहुत अच्छा पासिंग शॉट मारा है, तो इस बार एडवांटेज आपको मिलेगा, तो हम बोलेंगे एडवांटेज रिसीवर क्योंकि आप सर्विस रिसीव कर रहे हैं, या फिर बोलेंगे एडवांटेज आउट क्योंकि एडवांटेज जो सर्व कर रहा है उसके पास नहीं है। और आपने बॉल नेट में मार दी तो फिर से ड्यूस हो गया। अगर आप ये पॉइंट जीत जाते तो आपको ये गेम मिल जाता क्योंकि आपके ओपोनेंट पॉइंट जीता, फिर से ड्यूस। ओपोनेंट ने बहुत अच्छी सर्व करी और यहाँ पे ओपोनेंट पॉइंट जीत गया, तो एडवांटेज सर्वर, ओपोनेंट की सर्व है, एडवांटेज उनके पास है, अगर पॉइंट जीते तो गेम उनका। फॉल्ट सर्व, आप बच गए यहाँ पे। सेकंड सर्व, अच्छी सर्व, आपने अच्छा शॉट मारा, उसने भी अच्छा शॉट मारा और पॉइंट उनका, उनको गेम मिल गया है। एडवांटेज के बाद पॉइंट जीतते ही तो उनका भी सेट स्कोर में एक गेम आ गया है और गेम स्कोर जीरो जीरो हो जाएगा। और अब आपकी सर्विस आएगी गेम खत्म होने के बाद आपकी सर्व, मान लेते हैं यहाँ पे आप ये गेम जीत चुके तो आपका स्कोर हो गया टू, उसका वन, टू प्लस वन हो गया थ्री। जब भी स्कोर का sum one three five seven nine eleven होगा तो साइड चेंज होगी, यहाँ पे आप साइड चेंज करते हैं और सर्व ओपोनेंट की हो जाएगी। तो जब आपका विरोधी सर्व कर रहा है, मानते आपने गेम जीत लिया तो स्कोर हो गया तीन एक। अब आपकी सर्व, मानो ये भी गेम आपने जीत लिया तो स्कोर चार एक, चार और एक पाँच, तो साइड चेंज होगी। अब आपके ओपोनेंट की सर्व, मानते ये गेम भी आपने जीत लिया तो आपका स्कोर हो गया पाँच और एक। अब आपकी सर्व है, अब अगर आप एक और गेम जीतते तो आप ये सेट जीत जाएंगे। सेट जीतने के लिए आपको छः गेम जीतने होते हैं दो के डिफरेंस के साथ, तो छः और एक पाँच का डिफरेंस हो गया, तो आप ये सेट जीत चुके हैं। ये सेट जीतने के बाद आप अगर देखेंगे तो छः और एक सात है, तो क्योंकि स्कोर सात है तो अब आपको साइड चेंज करनी पड़ेगी। अब एक नई चीज आएगी पिक्चर में, क्योंकि आप सेट जीत चुके हैं तो वो एक नया मैच स्कोर आएगा स्कोर बोर्ड पे। तो जिस तरह से आपको ध्यान है, आप पॉइंट जीते, गेम जीते, जो कि सेट स्कोर की तरफ जाता है। अब आप सेट जीत चुके हैं सिक्स वन, तो ये मैच स्कोर की तरफ जाएगा। तो पहला सेट आप जीत गए, मैच स्कोर वन ज़ीरो और सेट स्कोर हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो। तो आप पॉइंट जीतेंगे तो गेम मिलेगा, गेम जाएगा सेट स्कोर में, और अगर आप सेट जीतेंगे तो आपका मैच स्कोर बढ़ेगा। अगर आपका मैच स्कोर दो हो गया तो आप मैच जीत जाते हैं। अब बात करते हैं कुछ स्पेशल सिचुएशंस की और उन सिचुएशन में क्या नतीजा रहेगा, कंक्लूजन क्या होगा। तो चलो पहली सिचुएशन हम लेते हैं जहां पे स्कोर है फाइव फोर, आपने पांच गेम जीते, ओपोनेंट ने चार गेम जीते और आप अगला गेम जीत जाते हैं छः चार। तो यहाँ पे आप सेट जीत चुके हैं क्योंकि छः और चार का जो डिफरेंस है वो दो पॉइंट का है, तो ये सेट आपका होगा इस केस में। अगला सिचुएशन स्कोर है पाँच पाँच और आपने गेम जीता छः पाँच, तो यहाँ पे आप सेट नहीं जीतेंगे क्योंकि छः और पाँच का डिफरेंस सिर्फ एक है, आपको छः गेम जीतने हैं दो डिफरेंस के साथ। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपको एक और गेम जीतना पड़ेगा ताकि सात पाँच हो और डिफरेंस दो पॉइंट का हो। तो अगर छः पाँच के बाद आपने पॉइंट जीता, आपका स्कोर हो गया सात पाँच क्योंकि डिफरेंस है दो का, तो आप यहाँ पे सेट जीत चुके हैं। तो जो खिलाड़ी पहले छः गेम जीतेगा दो के डिफरेंस के साथ वो सेट जीत जाएगा। अगर छः पाँच है तो सात पाँच करना पड़ेगा। अब ये सिचुएशन देखो, छः पाँच है और ओपोनेंट ने भी छः कर दिया, तो छः छः में ये लोग टाई ब्रेक खेलते हैं। अब गेम वहीं रुकेगा और टाई ब्रेक खेलेंगे, मतलब सिंपल एक दो तीन चार पाँच छः सात पॉइंट, जो खिलाड़ी पहले सात पॉइंट जीता दो के डिफरेंस के साथ वो जीत जाएगा। तो अगर आपके साथ है ओपोनेंट के पांच या पांच से कम है तो आप सेट जीत गए। अगर उसने छह जीते और आपके साथ है तो आपको आठ पॉइंट जीतने पड़ेंगे, यानी दो का डिफरेंस रखना पड़ेगा। इस तरीके से आप टाई ब्रेक में सेट जीत सकते हैं। अब बात करते हैं हम कि डबल्स में क्या होता है। डबल्स में सिंगल्स की तरह रहता है, स्कोरिंग भी बिल्कुल वैसा ही रहेगा। जब आप सर्व कर रहे हैं तो राइट हैंड साइड से खड़े होकर सर्व करेंगे और आप जब सर्व ख़त्म कर देंगे तो उसके बाद ओपोनेंट टीम में से कोई भी सर्व कर सकता है। यहाँ पे लेट्स से कि इस खिलाड़ी ने सर्व की सेकंड बार, तो इसकी सर्व के बाद जब आपकी टीम की सर्व आएगी तो आप नहीं करेंगे, आपका जो टीममेट है वो सर्व करेगा। उसके बाद जब ओपोनेंट टीम की सर्व आएगी तो जिस खिलाड़ी ने सर्व नहीं की उसकी सर्व है, उसके बाद आपकी सर्व आएगी, आपकी सर्व के बाद प्लेयर टू की सर्व, थ्री की सर्व, फोर की सर्व।
That's it. धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग स्पोर्ट्स वीडियो लेकर आने वाला हूं। अगर कोई सुझाव है तो कमेंट करना मत भूलिएगा और मुझे जरूर बताइए कि आप किस टाइप के स्पोर्ट्स वीडियो देखना पसंद करेंगे। दोस्तों, मैं एक मिशन पे हूं खेलों के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए और इस मिशन पे आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर। धन्यवाद।